सेवा जोहार साथियों, आज के वीडियो में हम कुछ रोज उपयोग किए जाने वाले शब्दों के बारे में जानेंगे। चलिए साथियों शुरू करते हैं। जैसे मैं पानी भर रहा हूँ, इसको गोंडी भाषा में कहेंगे नन्ना येर निहिंतना, जिसमें मैं के लिए नन्ना, पानी के लिए येर, भर रहा हूँ के लिए निहांतना उपयोग हुआ है। चलिए अगला देखते हैं। जैसे मैं पानी पी रहा हूँ, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे नन्ना येर उंटना। मैं के लिए नन्ना, येर के लिए पानी और पी रहा हूँ के लिए उंटना का प्रयोग किया गया है। अगला है खाना खा लिए क्या, जिसे गोंडी भाषा में गाटो तित्तीबा कहते हैं, जिसमें खाना के लिए गाटो, खा लिए क्या के लिए तित्तीबा उपयोग हुआ है।
एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, गाटो पके हुए चावल को कहा जाता है। अगला वाक्य है खाना खा रहा हूँ, जिसे गोंडी भाषा में कहते हैं गाटो तिंतना। खाना के लिए गाटो, खा रहा हूँ या खा रही हूँ के लिए तिंतना का उपयोग किया जाता है। अगला वाक्य है हमारा,
मैं के लिए नन्ना, रात में के लिए नरका, जल्दी के लिए गदने और सो गया के लिए सुंचतान का उपयोग किया गया है। अगला सेंटेंस है हमारा, मैं अभी काम कर रहा हूँ, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे नन्ना इदेक बूतो कींतना। इसमें भी मैं के लिए नन्ना, अभी के लिए इदेक, काम कर रहा हूँ के लिए बूतो कींतना का प्रयोग किया गया है। अगला वाक्य है हमारा, मैं बाजार जा रहा हूँ, जिसे गोंडी भाषा में नन्ना हाटुम हंतना कहते हैं। मैं के लिए नन्ना, बाजार के लिए हाटुम और जा रहा हूँ के लिए हंतना का प्रयोग किया गया है।
अगला सेंटेंस है हमारा, सुबह सुबह कहाँ गए थे, तो इसे गोंडी भाषा में कहेंगे सकड़ सकड़ बेके हंजी। सकड़ मतलब सुबह, बेके मतलब कहाँ और हंजी मतलब गए थे। अगला वाक्य है हमारा, कहाँ जा रहे हो, जिसे गोंडी भाषा में बेके हंतोन या बेगे हंतोन कहते हैं।
हमारा अगला वाक्य है लौट कर कब आओगे, जिसे गोंडी भाषा में मलसी बसके वायकी कहते हैं। लौट कर के लिए मलसी और कब के लिए बसके और आओगे के लिए वायकी का उपयोग किया गया है। इसी तरह हमारा अगला वाक्य है काम पर जा रहा हूँ, जिसका गोंडी अनुवाद होता है बूतो ते हंतना। काम को गोंडी भाषा में बूतो या कयुम कहते हैं, पर जा रहा हूँ के लिए ते हंतना का उपयोग किया गया है।
अगला वाक्य है हमारा शाम को लौट कर आऊँगा, जिसका गोंडी अनुवाद होता है नुलपेह मोका मलसी वायका। शाम को के लिए नुलपेह मोका और लौट कर आऊँगा के लिए मलसी वायका का उपयोग किया गया है।